आज का हमारा टॉपिक है acid Rain, हिंदी में बोलते हैं अम्ल वर्षा। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। पहले समझते हैं Acid Rain होती क्या है। Acid Rain इसको बोलते हैं और साथ में इसको बोल सकते हैं acid deposition. एक बहुत ही ब्रॉड टर्म है। इसमें होता क्या है, कुछ भी आसमान से कुछ ऐसा अगर पृथ्वी पर गिरता है जो acidic है, समझ गए ना, तो उसको बोलेंगे Acid Rain. जरा समझिए डेफिनेशन में क्या है, that includes any form of precipitation with acidic components. समझ गए, यानी आसमान से ऐसा कुछ भी जो पृथ्वी पर गिरता है जो जिसके पास acidic components हैं तो उसको बोलेंगे Acid Rain. Acidic components क्या हो सकते हैं, sulfuric acid हो सकता है, nitric acid हो सकता है। और हाँ, आसमान से गिरेगा तो ये जरूरी नहीं है कि wet बारिश के रूप में हो, dry form में हो सकता है। Dry form बोले तो धूल के छोटे छोटे कण थे जो ऊपर से नीचे की ओर धीरे धीरे बैठते चले गए, तो वो भी हमारी क्या है, Acid Rain. तो Acid Rain क्या है, कुछ भी जो आसमान से पृथ्वी पर आता है, धरती पर आता है, acidic नेचर का है, ठीक है, उसको बोलेंगे Acid Rain. वो wet हो सकती है और ड्राई भी हो सकती है। Wet बोले तो बारिश के रूप में भी हो सकता है, जैसे लिक्विड, समझ गए, और ड्राई में क्या हो सकता है, धूल के कण भी हो सकते हैं। तो ये होती है Acid Rain. अब एक चीज़ और बता सकते हैं, Acid Rain में बारिश हो सकती है, snow गिर सकती है, fog, हॉल, ठीक ना, hail और dust. यहाँ पर ये आपको स्पेशली समझाना था कि Acid Rain में सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो लिक्विड कंपोनेंट ही हो, जैसे dust भी, अगर ये acidic है, ठीक है ना, यानी dust जिन मटेरियल से बनी है, जिससे बनी है, वो acidic नेचर का है, तो समझ लो वो भी Acid Rain कहलाएगी। यहाँ पर acidic, Acid Rain उसे बोलेंगे जिसका PH कितना होना चाहिए, 5.6 से कम होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि जो PH वैल्यू 7 होती है वो न्यूट्रल मानी जाती है, इससे कम acidic होगा और उससे ज़्यादा यानी 7 से ज़्यादा बेसिक माना जाता है, क्षारीय प्रकृति का माना जाता है। तो ये था हमारा Acid Rain. आगे और समझते हैं, यही बताया गया है इसमें बेसिक है यहाँ पर, जरा समझिए wet टाइप का जो है हमारी Acid Rain है उसको बताया गया है। यहाँ पर जो industries थी वहाँ से क्या हुआ, ठीक है ना, नाइट्रोजन और sulfur के ऑक्साइड निकलते हैं, आसमान में पहुँचते हैं धुएं के रूप में या किसी और तरीके से। आसपास जो वाटर बॉडी होगी वहाँ से इवेपोरेशन होता है, वहाँ जो पानी होता है वो वाष्पीकृत होता है, तो यहाँ पानी भी पहुँचता है। हवा चलती है, हवा चल के क्या होता है कि यहाँ पर पहुँचते हैं सारी पानी की जो बादल होते हैं वो भी, ये गैसेस भी यहाँ पहुँचते हैं। ये आपस में रिएक्शन करते हैं और बनाते हैं sulfuric acid और nitric acid, और ये गिरता है पृथ्वी पर। तो ये क्या हो गए, हमारे acid गिर रहे हैं। क्यों गिरे? क्योंकि नाइट्रोजन और sulfur के ऑक्साइड पानी के साथ प्रतिक्रिया कर रहे हैं, और जब ये acid गिरेगा तो इसी को बोलेंगे Acid Rain, और इससे होगा बहुत सारा नुकसान। नुकसान क्या होगा वो आगे समझेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये है एक बेसिक कि कैसे होती है Acid Rain. आगे समझ लेते हैं। पहले वही चीज जो आपको समझाई, acid rain results when sulphur dioxide and nitrogen oxide are emitted into the atmosphere. समझ गए, यानी जब ये इमिट होते हैं atmosphere में और transported by wind and air current, ठीक है ना, ये ट्रांसपोर्ट भी होती है, एयर करंट होता है, हवाएं चलती हैं, तो जरूरी नहीं है कि जिस शहर में ये गैस रिलीज हो रही हो वहीं बनी रहे, ये हवा के साथ और भी दूर दूर तक पहुंच सकती हैं। आगे फिर क्या होता है, sulfur और नाइट्रोजन के ऑक्साइड water, oxygen और इनके साथ क्या होते हैं, प्रतिक्रिया करते हैं, समझ गए, रिएक्शन करते हैं और बनाते हैं sulfuric acid और nitric acid. फिर क्या होता है, फिर ये पानी के साथ मिलकर, ठीक है, या फिर दूसरे मटेरियल के साथ मिलकर ये कहाँ गिरते हैं, धरती पर। पानी के साथ भी हो सकते हैं, अगर पानी के साथ मिलेंगे तो wet टाइप की जो acid rain होगी, और अदर मटेरियल जैसे dust के कण हो सकते हैं तो ड्राई टाइप की हमारी acid rain होगी, और ये वापस गिरेगा पृथ्वी पर। तो यहाँ पर ये क्या दिख रही है, wet, पानी के साथ मिल रहा है तो wet, तो ये होगी हमारी acid rain. आगे समझते हैं, दो चीजें हैं। Acid rain का जो मेन रीजन वो तो है हमारा ह्यूमन, ठीक है ना, एंथ्रोपोजेनिक है। कैसे, जब इंसान गाड़ियां चलाता है डीजल की, पेट्रोल की, तो वहां से क्या निकलता है, sulfur के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। लेकिन कुछ नेचुरल रीजन भी हैं, क्या लिखा हुआ है जरा ये समझते हैं। While a small portion of sulfur dioxide and nitrogen oxide can cause that cause acid rain is from natural sources. क्या हो सकते हैं इससे, वोल्केनो, ज्वालामुखी जब फटता है तो वहां से भी ये गैसेस निकलती हैं। तो कुछ न कुछ तो रीजन है कि अगर ज्वालामुखी फटा तो acid rain के चांसेस बनेंगे। लेकिन मेन रीजन क्या है जो आज जो नुकसान पहुंचा रहा है इस Environment में, इकोसिस्टम में, वो है burning of fossil fuel, ठीक है ना, जो जीवाश्म ईंधन है उनके जलाने की वजह से ये समस्याएं खड़ी हो रही हैं। क्योंकि, अ, वोल्केनो में इतना ज़्यादा, कितने वोल्केनो है पृथ्वी पर, तो इतना ज़्यादा समस्या खड़ी नहीं होगी, लेकिन गाड़ियां हर जगह चल रही हैं, तो ये प्रॉब्लम है। आगे समझते हैं, तो जो Environment में जो मेजर सोर्सेज हैं sulfur के और नाइट्रोजन के ऑक्साइड के, वो कौन-कौन से हैं वो समझ लेते हैं। पहला तो क्या है, burning fossil fuel to generate electricity. जैसे भारत में जो electricity का जनरेट होती है, जो बनाई जाती है, उसमें fossil fuel ही मेनली है। अब आप ये बताइएगा कि कितना परसेंट जो हमारी electricity भारत में जनरेट होती है उसका कितना परसेंट fossil fuel से बनता है, ये आप हमें कमेंट करके बताइएगा। ओके, आगे समझते हैं। दूसरा, अब यही fossil fuel जब यूज किया जाता है vehicles में और इक्विपमेंट्स में चलाने में, तो वहाँ से निकलता है। Manufacturing और ऑयल जो refineries हैं और दूसरी industries, यहाँ से निकलती हैं ये गैसें।
तो ये है मेजर सोर्स। आगे समझ लेते हैं। एक मेन चीज ये है कि winds can blow sulphur dioxide and nitrogen oxide over long distance. समझ गए? थोड़ी देर आपने पहले देखा कि शहर से तो निकली थी acid वो गैसें, लेकिन जहां पे acid rain हो रही थी वहां पर क्या थे, पहाड़ थे। तो होता क्या है कि जरूरी नहीं है कि जिस कंट्री से ये गैसेस पोल्यूशन निकल रहा हो वही कंट्री से प्रभावित हो, आसपास के रीजन और कंट्रीज में भी acid rain हो सकती हैं, जबकि उन कंट्रीज का हो सकता कोई योगदान ही ना हो उन गैसों में। तो यही चीज़ है, winds can blow sulphur dioxide nitrogen oxide over long distances and across border, making acid rain a problem of everyone. Okay, not just those who lives close to these sources. यानी कि जरूरी नहीं है कि जो लोग मान लो उस industries के पास में रहते हैं जहाँ पर ये गैसेस निकलती हैं वही लोग इससे प्रभावित हों, क्योंकि ये गैसें हवा में पहुंचती हैं, फिर हवा Environment में, atmosphere में पहुंचती हैं, फिर हवा से दूर तक किसी दूसरे देश में, पहाड़ों में, जंगलों में वहाँ जाती हैं, वहाँ बारिश हो जाती है। तो acid rain कहाँ, जंगलों में भी हो सकती है। तो ये चीज़ इसमें बताई गई है। आगे समझते हैं कि दो तरीके की acid rain होती है। एक होता है वेट, जिसको हम मेनली बोलते हैं acid rain, हम जिसको हम समझते हैं वो यही होती है, लेकिन दूसरी भी कम इंपॉर्टेंट नहीं है। Wet deposition is what we most commonly think of as acid rain. क्योंकि जैसे rain वर्ड आ जाता है ना तो ऐसा लगता है कि बारिश, जैसे बारिश होती है वैसे acid गिरेगा, तो हम उसी को मानते हैं क्या, acid rain. लेकिन नहीं, वो है acid rain का wet deposition. जैसे यहाँ से गैसेस निकली, यहाँ पर water से इसने रिएक्शन किया और यहाँ से snow, बारिश, rain, snow या स्लीट के रूप में नीचे गिरी, तो ये है वेट। ठीक है, वही है इसमें the sulphuric acid and nitric acid formed in atmosphere fall to the ground mixed with rain, snow, fog और hail. जैसे fog भी बनता है वहाँ पर ये acid बहुत ज़्यादा है तो वो भी हमारा क्या है, एक acid rain है। लेकिन ये तो है वेट, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, खतरनाक हो सकती है ड्राई डिपोजिशन। इसमें क्या होता है, acidic particles and gases can also deposit from the atmosphere in the absence of moisture and as dry deposition. Means ये जरूरी नहीं है कि ये जो acidic components हैं वो बारिश के रूप में ही नीचे आए, एज ए ड्राई डिपोजिशन भी नीचे हो सकते हैं। मतलब कि मान लो धूल के छोटे-छोटे कण हैं या इनमें जमाव है इन acidic components का, हो सकता है ये धीरे-धीरे नीचे बैठने लगे और ये धरती पर एक परत के रूप में जम जाए, तो वो भी एक तरीके की है acid rain. ओके, तो acid rain कैसे, ड्राई डिपोजिशन कैसा होता है, गैसेस के रूप में या पर्टिकुलेट मैटर जो छोटे-छोटे कण होते हैं उनके रूप में हो सकता है।
अब क्या होता है, एक सबसे खतरनाक चीज़ जरा ये बता दें, वो ये होता है कि मान लो ये है पूरा Environment, ठीक है, ये है छोटे-छोटे पहाड़ और ये है यहाँ पर नदी। हुआ क्या, यहाँ पर छोटे-छोटे ड्राई acid, ड्राई डिपोजिशन होता है Acid Rain का, यहाँ धीरे-धीरे कण नीचे बैठते जाते हैं, तो यहाँ पर काफ़ी इकट्ठा हो गए। बाद में क्या हुआ, यहाँ बारिश होती है और यहाँ से फ्लो होता है पानी और ये फिर बहता हुआ कहीं दूर तक पहुँचता है। तो ये जो नुकसान करता है ना, ये बहुत ही खतरनाक नुकसान करता है, क्योंकि इसका जो acidic नेचर होता है बहुत हैवी होता है, यानी ये बहुत ही ज़्यादा acidic होता है। When the accumulated acids are washed up, यहाँ पे क्या होता है, एक्यूमुलेशन हो रहा होता है, इकट्ठे हो रहे होते हैं धीरे धीरे, साल भर गिर रहे हैं। मान लो, मान लो भारत की बात करें तो बारिश तो कुछ महीने होती है और साल भर acid यहाँ इकट्ठा हो रहे हैं, और फिर जैसे ही बारिश हुई तो फिर क्या होगा, वो बहता चला जाएगा। तो washed off a surface by the next rain, this acidic water flows over and through the ground and can harm plants, wildlife, यानी सबको नुकसान पहुंचा सकता है। ये ज-, आगे जब बहकर पेड़ों की जड़ों में पहुंचेगा तो वहाँ भी नुकसान होगा, छोटे-छोटे कीट होंगे वहाँ भी नुकसान होगा। तो ये बहुत ही खतरनाक तरीके से नुकसान पहुंचा सकता है। कौन सा? ड्राई डिपोजिशन, ओके, क्योंकि जब साल भर एक जगह इकट्ठा होता है फिर अचानक बारिश होती है और सबको नुकसान पहुंचाते हुए ये आगे बढ़ता है। आगे आप समझ लेते हैं कि कितना ड्राई रूप में होगा और कितना वेट होगा, ये डिपेंड करता है the amount of acidity in the atmosphere that deposit to earth through dry deposition, यही बोला, depends on amount of rainfall and area receive, यानी पर्टिकुलर एरिया में कितना ड्राई डिपोजिशन होगा और कितना wet deposition होगा, ये डिपेंड करेगा वहाँ बारिश कितनी ज़्यादा होती है। अगर रेगिस्तान की बात करें, in desert areas the ratio of dry to wet deposition is higher than area that receive several inch of rain each year. सीधी सीधी भाषा में बोलें कि मान लो रेगिस्तान में बारिश बहुत कम होती है तो वहाँ पर क्या होगा, ड्राई डिपोजिशन बहुत ज़्यादा होगा, धूल के कण बहुत ज़्यादा नीचे बैठेंगे। लेकिन ऐसा कोई एरिया जहाँ पर बारिश काफ़ी ज़्यादा होती है तो वहाँ पर क्या होगा, wet deposition काफ़ी ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर यह नहीं कहा जा सकता है कि कौन सा ज़्यादा होता है और कौन सा कम होता है, ये डिपेंड करेगा कि कितनी रेनफॉल वहाँ पर हो रही है उस लोकेशन पर। अगर रेनफॉल ज़्यादा है तो wet deposition ज़्यादा होगा, रेनफॉल कम है तो ड्राई डिपोजिशन होगा। आगे समझ लेते हैं, ये जो वर्ड है, ये जो सेंटेंस है, ये याद रखिएगा। अगर एवरेज निकाला जाए कि कितना ड्राई होता है और कितना wet होता है तो लगभग हाफ, 50-50 का रेशियो होता है। 50% जो acid rain होती है वो ड्राई होती है और 50% जो होती है हमारी wet होती है। तो यहाँ पर याद रखिएगा, क्योंकि दिमाग में तो यही होगा ना कि जो wet deposition काफ़ी ज़्यादा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। About half of the acidity in the atmosphere falls back to the earth through dry deposition. तो ये था हमारा acid rain का बेसिक्स। आगे हम समझने वाले हैं effects of acid rain, ecosystem में क्या इफेक्ट होगा या फिर जो एक्वेटिक Environment होगा वहां पर क्या इफेक्ट होगा, वो सब हम जानने वाले हैं। Thank you.